सुनिये त्रेता युक की बात है ब्रह्मा जी देवराज इंद्र अगनी वायू आधि सारे देवता सब्त रिशीगन और पित्वी देवी सब मिलकर वैकुंठ लोग जा पहुँचे करण शुहांगम लक्ष्मी कांतम कमलनयनम योगि भिल्दार कम्यम वन्देशनुम भभवेहरम सर्वलोगेगनाथम हे देवताओं के स्वावे शर्णागतों के रक्षक आपकी जय हो हूँ हे क्रपालू आपकी लीला अधुत है उसका भेट कोई नहीं जानता है कोई भी उसको जानने का अभीमान नहीं कर सकता है और उसे वही जान सकता है इस पर आपकी क्रपा हम पर क्रपा करने पापों का नाश करने वाले नारायन हमारी सोधिलें प्रभू देवी प्रित्वी एवं समस्त देवता अपने मन वचन और कर्म से चतुराई छोड़कर आपकी शरण में आये हैं ए अविनाशी हमें दर्शन देकर हमारा उपकार करें प्रभू हे भक्त वस्तल भगवान हे आशरणों के शरण हमारी रक्षा किजिए प्रभू हे श्रीपति आप ही मेरे पालक है आप ही मेरे रक्षक है नाथ आप ही के आदेश पर मैं इस मृत्यों लोग के समस्त जीवों को आश्रे देती हूं उनका भार उठाती हूं सब कुछ सहन करते हुए मैं उनका लालन पालन करती हूं किन्तु ये राक्षस राज रावन मुझे ऐसी पीड़ा दे रहा है जो मेरे लिए असहनिय हो गई है अपने बल के मद में चूर होकर रावन चारों और आतंग फैला रहा है जिसे भी वो थोड़ा बलवान समझता है उसे ये उनमादी रावन युद्धम देही युद्धम देही कहकर युद्ध के लिए ललकारता रहता है और जो निर्बल और शान्ती प्रियजीव हैं उसे भी बिना कारण सताता रहता है रावन और उसके राक्षस, रिशियों को यग्य नहीं करने देते मुलियों को तपस्या नहीं करने देते और अपने मनोरंजन के लिए, निर्दोश जीवों की हत्याएं करता है पूरी पृत्वी पर रावण ने स्त्रीयों के अभारण और अत्याचार का अभियान चला रखा है कोई भी स्त्री कहीं भी सुरक्षित नहीं हे विशंबर उसका ये अत्याचार देख मुझे मा का रिद्य फटा जाता है मुझसे अब और सेहन नहीं होता प्रभू मुझे इस राक्ष से मुक्ति दिलाए हे विश्णु देव हम देवताओं को भी यह रावण निरंतर प्रताडित कर रहा है हम देवताओं प्रकृती के नियमों की रक्षा करते हैं हमारे कार कोई भी तत्व अपनी मर्यादा भंग नहीं करता है किन्तु रावण हमें भी सनातर नियम तोड़ने के लिए विवश करता है और उसके भाय के आगे हम सब कुछ नहीं कर पाते मेरे मार्क में बादा एंदर तेरा ये तु साहस अपने मेगों के द्वारा तु मुझे रोखना चाहता है अपनी पराज है पूल गया क्या कहीं तु याद दिलाओं या एक बार फिर मुझे से टकराना चाहता है यदि यही इच्छा है तो आपने बादल नहीं तो मैं अभी ये सिक्षन तेरा उपचार करे देता हूँ पहोत अछे बहुत अच्छे शची पती इंद्र तुमने शीग्र ही समझ लिया कि मेरी मित्रता में ही तेरा भित है सूरियो देफ़ता पर क्या कर रहा है आप अपने सम्राठ से कुछ सीखिए और मेरा अनुकूल रहा कीजिए देखते नहीं आपकी किरणों के ताप से कैसे मेरा माथा जला जाता है और हाँ वो चंद्रदेव उस चंद्रदेव से काओ वाता वरण को थोड़ा शीतल है जाओ हाँ हम् हे प्रभू दावन के अत्याचारों से हमारी रक्षा का सामर्थ्यर केवल आप में है आप समस्त जीवों की अंतरात्मा है और हम सब में जो कुछ भी शक्ती है वो आप से ही है हमाँ की शरण में है हे अक्षर शिग रही हमारा उधार कीजिये श्रीपती नहीं तो यह सारी व्यवस्था नश्ट हो जाएगी जगत पिता ब्रह्मा का बर्तान पाकर यह रावन मनमाना हो गया है इस समय ब्रह्मान में उसे अनुशासित करने की शक्ती किसी के पास नहीं है हे प्रफू क्या उस आतिताई से हमें कभी मुक्ती नहीं मिल पाएगी आप निराशन हो ब्रह्मान मेरी प्रतिग्या है कि जब जब गौ माता विप्रजन संत समुदाए और देवताओं पर विपत्ती आएगी जब जब अविश्वास अनाचार और अधर्म की वृत्ती होगी और धर्म की हानी होगी जब जब भक्त मेरा उपास करेंगे पेरी भक्ती को अंध विश्वास समझेंगे और तब मैं सज्जनों की रक्षा के लिए और दुर्जनों के विनाश के लिए यग्य की वैदिक मर्यादा और धर्म की स्थापना के लिए मैं अवतार लूगा मेरी ये प्रतिग्या अटल है भक्तों की रक्षा के लिए मैं अवश्य अवतार लूगा बहगान विश्णो की! जाए! बहगान विश्णो की! जाए! बहगान विश्णो की! कि पूर्वकाल में रावण ने कठोर तपस्या की थी और प्रह्मा जी से बर्दान ले लिया था कि उसे देवता, दैत्य, गरुड, नाग, यक्ष आधी कोई भी ना मार सके किन्तु उस समय उसने मनिश्यों का नाम नहीं लिया और ये तिरसकार से कहा कि मनुश्य तो उसके लिए तिनके के बराबर है अहंकार सदैव पतन का कारण होता है रावण के भी विनाश का कारण उसका अहंकार बनेगा क्योंकि शीगरी मैं मनुष्य रूप में अफ़तार लेकर तुराचारी रावन का वद्ध कर दूँगा धे पुश्युत्म हमें क्या करना होगा आदेश दीजिए प्रभू आप सब भी प्रित्वी पर अपने अपने अंच्चों से वानर कुल और रिक्ष कुल में अफ़तार लीजिए समय आने पर रावन के विरुद धर्म युद में मैं आपकी सहायता लूगा आप समस जगत के पालक हैं ये धरनी धर आप से ही ये ब्रहमान जन्म लेता है और आप ही प्रहलाइकाल में इसे अपने मिलीन कर लेते हैं ये प्रभूर रावन के विनाश के लिए आपका एक कटाक्षी परियाम्त है फिर भी आप हमारी सहायता चाते हैं ये प्रभूर हमें आशीरवाद दीजिए कि हम आपकी लिला से मोहित होकर अंकारी न हो जाएं आपकी दिधी देवी रुक्मनी प्रेम में समर्पन तो करती हैं किन्तु प्रदर्शन नहीं फिर भी मेरे प्रती उनका गहन प्रेम वो कुछ अफसरों पर कुछ आगर हो ही जाता है क्या बात है प्रिये कुछ कहना चाहते हैं कुछ भी तो नहीं नाथ ये नरा अफदार मैं धर्म की स्थापना के लिए ले रहा हूं प्रिये किन्तु कोई भी धर्म कारे धर्म पत्नी के बिना पूरा नहीं हो सकता आप मेरी सहचरी हैं आपको ही ये दायत्व निभाना होगा इस अफदार में मैं अनाचारी राक्षसों का वद्थ तो करूँगा ही किन्तु ये अफदार लेने का मेरा उद्देश्य अपने जीवन चरित्र के माथ्यम से सदाचार का अधर्ष प्रस्तुत करना है मनुश्यों की शिक्षा और प्रेड़ना के लिए मैं सत्य और धर्म के दो पैरों पर चलूँगा और जीवन की मर्यादाओं पर अडिग रहूंगा मेरा ये अफदार मर्यादा पुरिशोत्तम के नाम से प्रसिद्ध होगा ओम नमा शिवाई और ये लो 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 ल ओम नमाशिवाया, ओम नमाशिवाया आप ये किसका चाप करें महादेव? राम, मेरे राम राम, कैसी शी तलता है इस नाम में? अनादी काल से ही, यह नाम इस जगत का सबसे सिद्ध और सरल मंत्र है वो कैसे महादेव? ओम नमो नरायन मंत्र से विजाक्षर राव और ओम नमो शिवाय मंत्र से विजाक्षर मां को मिला देने से इस राम मंत्र की रशना होती है इस अमूल मंत्र में भगवान विश्णू की कल्यान कारी शक्ती के साथ है मेरी शक्ती का विवास है यह मंत्र सरमंगल कारी है मोक्ष कारी है और सभी प्राडियों के कल्यान की राम बान वश्दी है आपकी महिमा नेराली है पुलेलान आप जब उग्र रूप धारन करते हैं तो तीनों लोग कांपने लगते हैं और जब प्रेमगन होते हैं तो ऐसे कि देखने वाला भी आनंद में हो जाए जो अनंद मेरे मन में जागा है शीग रही वे पूरे पृत्वी लोग पर छाजाएगा वो कैसे महादेव? क्योंकि आपके जो परम रहस्य में महान भाई भगवान विश्णु है न वे मनुष्य रूप में चन्ब लेने वाले हैं और इस मनमोक अफ़तार में उनका नाम होगा श्री राव वे मेरे भाई अवशे हैं अन्दिशु परन्तु आपके प्रेम और समर्पन के समख मेरा प्रेम तो कहीं ठहता ही नहीं रिश्यों ने भी स्थत्य कहा शिवाई विष्ण रूपाई शिव रूपाई विष्णवे शिवस्त हिर्दयम विष्णू विष्णोस्त हिर्दयम शिवा हर्थार शिव विष्णू का रूप है और विष्णू शिव का रूप है शिफ विश्णु के हिर्दय में वास करते हैं और विश्णु शिफ के हिर्दय में परन्तो महादेफ श्री नारायन को अवतार लेने की क्या वश्यक्ता है पिस जब जाहे तब अपने चक्र से रावन के दसों से काट सकते हैं निश्यत ही काट सकते हैं शैल पुत्री ब्रहमा जी के वर्दान की आवहिलना नहीं करेंगे किन्तु ब्रहमा जी अगवान विश्णु और मैं तीन अलग अस्तित ववश्चे किन्तु मूल में हम तीन और एक ही है बवानी इस रावन ने दस सहस्त रवर्शोतर बड़ी कठिन तपस्या करके इतने शुपकर्मों का संचे कर लिया कि ब्रहमा जी को बात दे होकर उसे मन चाहा वर्दान देना ही पड़ा और तब से वह अजे होकर अत्याचारी होगी इसलिए जब तक उस पापी के पूर फुर्ण्यों का छे नहीं हो जाता उसका बद नहीं किया जा सकता अब उसका काल निकट आता जा रहा है और शीग रही भखवान विश्नु के श्री राम का अवतार लेके उसका अंधकर डालेंगे और उनके इस कार्रे में मैं उनकी सायता करूँगा आप महेश्वार? हाँ भवानी भगवान विश्नु के जराम अवतार के साथ साथ मेरा आंशिस वानर कूल में उत्तम वानर हनुमान बन कर जनम लेगा